Be Happy, Be Healthy, Be Blessed मैं डॉक्टर संतोस कुमार प्रोफेसर ओफ इरोलोजी हूँ एक प्रीमिर इंस्टिचूट पीजाए चंडीगर में मैं जो डिस्कस करने जारा हूँ एक कॉमन प्राब्लेम है सेक्स प्राब्लेम, इरेक्शन की प्राब्लेम, मैराइटल कंफिलिक्ट होती है और इसके लिए बहुत सारे नीम हकीम एबलेवल है सेक्स एक्सपर्ट कहते हैं लेकिन विज्वेली इसका ट्रीटमेंट इरोलोजिस्ट के लिए इरोलोजिस्ट के पास जाना चाहिए और बहुत सारे मेडिसीन है, बहुत सारे टैबलेट्स हैं और बहुत केस में इफेक्टिव भी होते हैं लेकिन एक ग्रूप है जिसमें ये टैबलेट्स इफेक्टिव नहीं होते हैं इरेक्शन के लिए जो मेडिसीन है एफेक्टिव नहीं होते हैं, तो क्या करें तो इसके बाद आता है इंजेक्शन के लिए ये है पेनायल इंजेक्शन इसमें डिफेरेंट तरक के इंजेक्शन आते हैं जिसके जिसे लगाने से फिर नॉर्मल इरेक्शन एचीव हो सकता है लेकिन ये इंजेक्शन डिफरेंट तरह के होते हैं और इसे यूज करने से पहले आप डॉक्टर से कंसर्ट जरूर करें और देखें कि मेडिसीन जो ले रहे हैं वो एप्रोपियर डोज में ले रहे हैं या नहीं या कोई आपका और भी मेडिकल कारण तो नहीं है जिसके कारण जिसको ट्रीट करने की जुरुत है कोई और भी कोई tension वगड़े की problem तो नहीं है जैसे treat करने की जरूत है और कौन सा injection लगानी है और उस injection लगानी के लिए आप hit हैं नहीं है उसे आप लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं कौन सा injection लगाना है किस dose में लगाना है और कौन से जगर लगाना है ये injection जो लगानी है कौन से site पे लगानी है injection लगाने से कोई problem हो सकती है क्या ये सारी जानकरी आपको irologist चेंड लेनी है उसके बाद ही ये injection लगानी है ये injection लगाने के बाद जब आप का सारा performance ठीक होता है उसके बाद ये normal erection के बाद फिर ये down हो जाती है एदी ये डाउन नहीं होती है तो फिर आपको इमर्जनसी इरोलोजिस को एटेंड करना पड़ेगा नहीं तो जब डाउन नहीं होती है उसे प्रयारपिज्म कहते हैं वो भी पेनाईल हेल्थ के लिए हार्मफुल होता है अता जब टैबलेट्स काम नहीं करती है तो भी निरास होने की जुरुत नहीं है उसके बाद इंजेक्शन थेरपी है उसके बाद और भी थेरपी है लास्टली जो है वो पेनाईल इंप्लांट की सरजरी करानी परती है तो यह था हमारा छोटा वीडियो एवेर्नेस का और भी बहुत सारे वीडियो है मेरे यूट्यूब पे जिसे देखके आप अपना ग्यान नॉलेज बढ़ा सकते हैं बेहपी, बेहल्दी, बेहल्दी, बेहल्स्ट